हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Monitor क्या होता है और उसको डिफाइन करेंगे और उसका प्रकार कुछ जानेंगे, क्यों क्या क्या कितने प्रकार के होते हैं, ये सब चीज़ हम लोग आज की वीडियो में देखने वाले हैं। और आपको एक चीज़ क्लियर कर दे कि बहुत पहले मैंने दो तीन वीडियो पहले मैंने पढ़ाया था इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस जैसा आपको दिख रहा है। तो इसमें मैंने इनपुट डिवाइस को डिफाइन किया था और उसको बताया था कि इनपुट डिवाइस वेरियस प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, keyboard, mouse, scanner, light pen, ये सब मैं बताया था। ऐसे ही मैंने आउटपुट डिवाइस भी डिफाइन किया था और बताया था कि आउटपुट डिवाइस इतने प्रकार के होते हैं, प्रकार नहीं इतने कैटेगरी के होते हैं, Monitor होते हैं, प्रिंटर होते हैं, speaker होते हैं, projector होते हैं। तो मैंने बोला था कि जब भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस, तो उसको डिफाइन करके और कौन कौन से इनपुट डिवाइस होते हैं, कौन कौन आउटपुट डिवाइस होते हैं, उन सब का नाम लिख के उसको डिफाइन कर दीजिएगा। तो इन सब का डिफिनीशन मैंने तो करा दिया है, आप लोग अगर मेरे हर वीडियो को फॉलो करते होंगे तो कि कीबोर्ड क्या होता है, माउस क्या होता है, ये सब मैं डिफिनीशन करा दिया था। बचा हुआ था आउटपुट डिवाइस में Monitor, प्रिंटर, speaker और projector का डिफाइन करना, ठीक है। तो Monitor को और speaker को और projector को मैं इस वीडियो में ख़त्म करेंगे। और जो प्रिंटर ये थोड़ा लंबा टॉपिक है तो इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में प्रिंटर को करेंगे, क्योंकि अच्छे से करना पड़ेगा, थोड़ा लंबा टॉपिक है और इससे क्वेश्चन प्रिंटर से भी बहुत आते हैं, ठीक है। वो सेपरेट एक प्रिंटर से ही क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे लेजर प्रिंटर क्या होता है, ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी हम लोग Monitor, speaker और projector को देखते हैं। तो आपकी स्क्रीन पर देखिए Monitor है। सबसे पहले Monitor को हम लोग क्या कहते हैं, डिस्प्ले डिवाइस। एक प्रकार का क्या है Monitor, एक डिस्प्ले डिवाइस है जिस पे हम लोग डिस्प्ले किया जाता है। Monitor is an output device. Monitor क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है। It gives soft copy output. आपको मैंने बताया था जब आउटपुट डिवाइस में, उसमें बताया था कि दो प्रकार के आउटपुट डिवाइस होते हैं, एक होता है सॉफ्ट कॉपी, एक होता है हार्ड कॉपी। जो हमें क्या प्रिंट करके मिलता है उसको हार्ड कॉपी बोलते हैं, जो पेपर के फॉर्म में मिलता है, और जो हमें डिस्प्ले पे दिखाई देता है उसको हम लोग सॉफ्ट कॉपी बोलते हैं। तो Monitor क्या है, एक सॉफ्ट कॉपी है। क्लियर। क्लियर। यह दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, एक CRT और एक TFT। CRT क्या होता है, कैथोड रे ट्यूब, और TFT क्या होता है, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। अब देखो CRT किस प्रकार से होता है, कैथोड रे ट्यूब मतलब एक पुराना जो टीवी वगैरह देखे होंगे, पुराना टीवी, उसमें इमेज प्रोड्यूस होता था किस प्रकार, हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉन बीम, मतलब बीम की हेल्प से हमारा इमेज प्रोड्यूस होता था, जैसे आप लोग फिगर में देख प्रकार देख सकते हैं। और TFT जो अभी यूज होता है, जैसे अभी LED और टीवी वगैरह देखे होंगे, वो क्या होता है, किस प्रकार से इमेज प्रोड्यूस होता है, कलर लिक्विड के फॉर्म में, मतलब help of colour, coloured liquid के फॉर्म में हमारा थिन फिल्म ट्रांजिस्टर को दिखाया जाता है। क्लियर हुआ। अब देखो इन दोनों को हम डिफरेंस बिटवीन किए हैं, T R, CRT और TFT। CRT क्या होता था, इसका फर्स्ट अगर नंबर अगर लिखिएगा तो बिग साइज, ये बड़ा होता है, जो पुरानी टीवी देखिएगा ये बहुत बड़ा बड़ा टीवी होता था। लेकिन अदर हैंड देखेंगे TFT तो ये थिन साइज का होता है, पतला होता है, दूसरा, image produce with the help of electron beam. जैसा आपको उन्हें बताया कि इमेज किस प्रकार से प्रोड्यूस करता है, हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉन बीम। ऐसे ही TFT किस प्रकार से इमेज प्रोड्यूस करता है, image produce with help of coloured liquid. तीन नंबर देखेंगे हम लोग, हाई पावर कंज्यूम। CRT हमारा हाई पावर कंज्यूम करता है, मतलब कैथोड रे ट्यूब क्या करता है, हाई पावर, अधिक इसमें पावर लगता है, इलेक्ट-, मतलब इलेक्ट्रिसिटी अधिक लेता है ये। लो पावर कंज्यूम, ये बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी में भी काम चला देता है, कम इसको पावर लगता है। चौथा नंबर पॉइंट देखेंगे लो कॉस्ट, ये बहुत सस्ता मिलता है और TFT हमारा हाई कॉस्ट, बहुत महंगा मिलता है। क्यों महंगा मिलता है? पुराना टीवी देखिएगा बहुत सस्ता आपको मिल जाता होगा, चाहे आप देखिएगा डेस्कटॉप बहुत सस्ता मिल जाता है, लेकिन वही लैपटॉप खरीदने जाइएगा तो आपको महंगा पड़ेगा। यही अंतर होता है, क्योंकि उसमें हमारा डिस्प्ले वगैरह में CRT यूज होता है और लैपटॉप वगैरह में, लैपटॉप में ओनली TFT यूज होता है, ठीक है, लेकिन डिस्प्ले में दोनों यूज हो जाता है। इसके बाद हम लोग देखेंगे five number question, five number point, bulky size so not better for portability. मतलब ये बहुत बड़ा साइज का होता है जिसको हम लोग को आसानी से कहीं दूसरे एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में बहुत प्रॉब्लम होता है। लेकिन अदर हैंड देखेंगे thin size so light weight and it is a better for portability. मतलब ये क्या होता है, TFT हमारा एक हल्का होता है और इसे आसानी से हम एक जगह से दूसरे जगह लेके जा सकते हैं। और एक पॉइंट मैं यहाँ पर नीचे देखो लिख के पॉइंट बनाना छोड़ दिया हूँ, सिक्स नंबर पॉइंट इधर भी लिख देंगे, सिक्स नंबर पॉइंट क्या है ये, यूज ओनली इन डेस्कटॉप। ये CRT हमेशा क्या किस में यूज होता है, ओनली सिर्फ डेस्कटॉप में यूज होता है। अगर इसको लैपटॉप में यूज करिएगा तो होगा नहीं होगा, आपको पहले ही बताएं, क्योंकि बीम के हिसाब से काम करता है, तो थिन में तो ये काम होगा ही नहीं। थिन लैपटॉप में कहाँ से होगा, वो थिन रहता है, तो थिन में आप बीम कैसे बना सकते हैं, फिर उसको बड़ा बनाना पड़ेगा ना, चौड़ाई भी रखना पड़ेगा, तो ये लैपटॉप में यूज नहीं होता, सिर्फ डेस्कटॉप के लिए यूज किया जाता है CRT। वही अदर हैंड देखेंगे TFT में, तो ये दोनों के लिए यूज होता है, use in both desktop and laptop. Clear. अब देखिए इसका तो कोई प्रकार नहीं होता है CRT का, TFT का प्रकार होता है, क्योंकि अभी हम धीरे धीरे क्या हो रहा है, हमारा जनरेशन बदलते जा रहा है। CRT से TFT आया, TFT से भी अब उसका भी प्रकार आ चुका है TFT का। तो TFT का दो प्रकार हैं, एक होता है LCD, आप लोग बहुत बार नाम सुने होंगे, LCD है, LED है, तो यही है। TFT का भी दो प्रकार होते हैं, LCD, LCD का क्या होता है full form liquid crystal desktop, और LED का क्या होता है लाइट इमिटिंग डायोड। LCD का क्या है, LCD होता है इन फ्रंट व्यू, अगर हम लोग फ्रंट से देखेंगे तो क्लियर इमेज दिखाई देगा, क्लियर। अगर यही चीज हम लोग साइड से देखेंगे LCD में तो शैडो इमेज दिखाई देगा। आप लोग कभी देख के देखिएगा, टीवी में जब आप लोग फ्रंट से देखिएगा LCD वाला टीवी में तो वो क्लियर इमेज दिखाई देगा, लेकिन अगर साइड से देखिएगा तो क्या होगा, शैडो इमेज दिखाई देगा। LED में ऐसा नहीं होता है। LED में क्या होता है, in front view sharp image और in side view sharp image, मतलब दोनों से हमारा शार्प मतलब साफ साफ इमेज दिखाई देता है। क्लियर? ये मनी, ये Monitor हमारा खत्म होता है। अब देखिए हम जैसा कि बताए थे इसी में हम दो पॉइंट, क्योंकि इसके लिए सेपरेट वीडियो बनाते तो छोटा छोटा तो वीडियो बना नहीं सकते हैं, तो इसीलिए मैंने speaker projector को इसी वीडियो में सोचा कि ख़त्म कर दें। Speaker का देखिए डिफिनीशन छोटा सा देख लीजिए। Speaker क्या होता है अपने से भी लिख सकते हैं। एक ए speaker प्रोड्यूस ऑडियो, ये क्या करता है, प्रोड्यूस करता है audio output by audio output, मतलब ऑडियो आउटपुट प्रोड्यूस करता है by selecting an audio output from a set of pre recording audio response. ये सिलेक्टेड ऑडियो जो भी आप सेलेक्ट करिएगा उसको क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। इसका projector क्या होता है, a projector is an output device. Projector भी एक हमारा आउटपुट डिवाइस है, which is use to project information from a computer and a large screen, cloth screen और wall so that a group of people can view in simultaneous. देखो ये projector क्या करता है, हमारा projector एक आउटपुट डिवाइस है और इसके हेल्प से, इसके हेल्प से हम लोग छोटे स्क्रीन को बड़ा करते हैं। जैसे क्लॉथ ऑफ स्क्रीन देखें, क्लॉथ स्क्रीन मतलब होता है जो पर्दा पे हम लोग देखते हैं गांव में projector वगैरह चलता है, तो वही ना है projector. तो मतलब एक क्या करते हैं कि हम लोग छोटा स्क्रीन को बड़ा करके उसके projector के हेल्प से देखते हैं, बहुत सारे लोग एक बार में देख सकते हैं, वही चीज़ यहाँ पे लिखा गया है। क्लियर, खत्म हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे प्रिंटर, और प्रिंटर का प्रकार देखेंगे। बहुत कुछ प्रिंटर में पढ़ना है तो अच्छे से ज़रूर देखिएगा इस वीडियो के बाद। तो अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत प्रॉफिट होने वाला है आपका। और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।